हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Muradiya Academy के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम जो बा, बारे में बात करने वाले हैं कि जो दसवीं का और बारहवीं का जो टाइम टेबल आया है उसको हम कैसे डाउनलोड करें और उसके बारे में हम आगे विस्तार से बात करने वाले हैं। तो पहले हमको R B S C Google पर सर्च करना होगा। सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बी एस ई आर इसकी वेबसाइट पर, ऑफिशियल वेबसाइट पर हम जा, जाने वाले हैं। जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो रिजल्ट के बारे में बात करें तो देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, मैं इसको जूम कर देता हूँ। टाइम टेबल मेन एग्जाम 2024, इसको हम क्लिक करेंगे। उसके बाद में यह पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी और जो भी छात्र एग्ज़ाम देने वाले हैं दसवीं और बारहवीं की, वे इसको डाउनलोड कर ले और इसका प्रिंट निकलवा ले। आ, हम बात करेंगे इसके बारे में आगे कि कौन कौन से एग्ज़ाम कब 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 होने वाली है। तो चलिए देखते हैं।
और आज हम धन्यवाद।
बात करने जा रहे हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर के द्वारा 2024 की मुख्य परीक्षाओं की घोषणा कर दी गई है। जी हाँ, दसवीं और बारहवीं का जो टाइम टेबल है वह जारी कर दिया गया है। बात करते हैं तो ट्वेल्थ की एग्ज़ाम के बारे में पहले बात करेंगे। उच्च माध्यमिक या उच्च माध्यमिक व्यावसायिक व वरिष्ठ उपाध्याय परीक्षा वर्ष 2024 कार्यक्रम आप यहाँ पे देख सकते हैं। सैद्धांतिक परीक्षाओं का सुबह साढ़े आठ बजे से ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक इसका आयोजन किया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उनतीस फरवरी के दिन, मैं जूम करके बता देता हूँ कि उनतीस फरवरी के दिन से एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाली है ट्वेल्थ क्लास की, जिसमें मनोवैज्ञानिक, लोक प्रशासन, कंप्यूटर और यहाँ पे देख सकते हैं कि सोमवार चार मार्च को अंग्रेजी की परीक्षा लगने वाली है। आगे बात करते हैं तो संस्कृत की लगेगी इसके उसके अनुसार, और नौ मार्च को भूगोल, लेखा शास्त्र, भौतिक विज्ञान की परीक्षा होने वाली है। मोस्ट इंपोर्टेंट बता देता हूँ और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। मैं आपको ये पीडीएफ पिन कर दूंगा हमारे यूट्यूब चैनल के कमेंट पर। बात करते हैं तो नौ मार्च को भूगोल होने वाली है, सोमवार ग्यारह मार्च को चित्रकला और तेरह मार्च को हिंदी अनिवार्य परीक्षा होने वाली है। उसके बाद में पंद्रह को अंग्रेजी साहित्य, सोलह को सामान्य विज्ञान और दर्शन शास्त्र, अट्ठारह मार्च को इतिहास, व्यावसायिक अध्ययन और कृषि रसायन और रसायन विज्ञान। या यहाँ रखिएगा कि रसायन विज्ञान भी अठारह मार्च को लगेगी। रसायन विज्ञान केमिस्ट्री की परीक्षा अठारह मार्च को आयोजित की जाएगी। उसके बाद में उन्नीस को अंतराल पड़ेगा और फिर बीस को पर्यावरण विज्ञान, इक्कीस को राजनीति विज्ञान, भूविज्ञान और कृषि विज्ञान जो एग्रीकल्चर की एग्जाम है वह इक्कीस मार्च को लगेगी। गणित की जो एग्जाम है वह तेईस मार्च 2024 को लगेगी, तेईस तारीख को लगने वाली है। फिर उसके बाद में यानी कि जो मैथमेटिक्स की परीक्षा है वह तेईस तारीख को ख़त्म हो जाएगी इसके अंदर। और मैथमेटिक्स के बारे में भी तो जो कि फिजिक्स की परीक्षा है वो भी लगेगी। बात करते हैं तो फिर 24 तारीख को रविवार है और होली दहन है, और 25 को धुलंडी है। फिर उसके बाद में होम Science की जो परीक्षा है शारीरिक, उसके बाद में फिर साहित्य से रिलेटेड बहुत सारी एग्जाम है जो आप यहाँ पे देख सक देख भी सकते हैं, मैं इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। फिर उसके बाद में समाज शास्त्र समाज शास्त्र है तीन अप्रैल 2024 को, तो यह परीक्षा आयोजित की जाएगी। मैं आपको एक बार और बता देता हूँ कि इसके अंदर जो फिजिक्स की है वो कब लगने वाली है। जो बायोलॉजी की परीक्षा है वह अट्ठाईस मार्च को लगेगी, याद रखिएगा अट्ठाईस मार्च को कृषि जीव विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों की अट्ठाईस मार्च को लगने वाली है। केमिस्ट्री की अठारह मार्च को और भौतिक विज्ञान की परीक्षा नौ मार्च को लगेगी, ये ध्यान रखिएगा, जिसमें भूगोल, लेखा शास्त्र और भौतिक विज्ञान ये आने वाले हैं। तो नौ मार्च को ये था ट्वेल्थ का सिलेबस। उसके बारे में बाद उसके बाद में हम बात करने वाले हैं कि जो दसवीं परीक्षा का Time Table है उसके बारे में। दसवीं परीक्षा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर माध्यमिक और माध्यमिक व्यावसायिक और प्रवेशिका परीक्षा 2024 का कार्यक्रम जो Time Table है इस प्रकार से है, आप यहाँ देख सकते हैं। ट्वेल्थ जो ट्वेल्थ के अंदर आपको कम समय दिया गया है और ज़्यादा समय जो कि दसवीं के अंदर बहुत समय दिया गया है। जैसे कि सात तारीख को एग्जाम होगी अंग्रेजी की पहले, तो फिर महाशिवरा महाशिवरात्रि होने वाली है, फिर अंतराल होने वाला है बीच में, मतलब एक दिन की छुट्टी होगी, फिर रविवार आएगा, फिर एक दिन की छुट्टी, फिर यानी कि सात के बाद में बारह मार्च को हिंदी का पेपर लगेगा जो अनिवार्य होता है वो। फिर उसके बाद में तीन दिन की छुट्टी, फिर सोलह तारीख को सामाजिक विज्ञान, फिर तीन दिन की छुट्टी, फिर विज्ञान, फिर बाईस मार्च को जो ये स्वास्थ्य देखभाल, सूचना प्रौद्योगिकी, ऐसी बहुत सारी छोटी मोटी जो एग्जाम लगती हैं वो लगेगी। बड़ी एग्जामों के बारे में बात करें तो फिर उसके बाद में संस्कृत की तेईस मार्च को तेईस मार्च को संस्कृत की एग्जाम लगने वाली है। फिर चौबीस, पच्चीस और छब्बीस को होली, धुलंडी, फिर एक दिन का अंतराल, फिर सत्ताईस मार्च को गणित की एग्जाम लगेगी और तीस मार्च को संस्कृत, उर्दू, गुजराती, सिंधी, पंजाबी, संस्कृत द्वितीय प्रश्न पत्र ये लगने वाले हैं। अब आप देख सकते हैं कि इसमें संस्कृतम प्रथम प्रश्न पत्र और यह तृतीय भाषा जो संस्कृत है वे लगेगी, यानी कि लास्ट में संस्कृत लगने वाली है दसवीं की एग्जाम के लिए। आगे हम बात करें तो इसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि किसी भी प्रकार का मोबाइल फ़ोन, ये सब डायरी अन्य इलेक्ट्रॉनिक सामान ले जाना अलाउ नहीं है। आप वहाँ पर जो ज्योमेट्रिक बॉक्स है वो ले जा सकते हैं। और आपको कोविड के कोविड की महामारी के बारे में जो भी निर्देश दिए गए हैं उनकी पालना करना अनिवार्य कर दिया गया है यहाँ पर। और परीक्षा और दिनांक और समय का पूरा ध्यान रखते हुए ही आप यहाँ पर जाएँ, पहले से ही चले जाएँ। टाइम भी देख सकते हैं कि सुबह साढ़े आठ बजे से साढ़े आठ बजे से ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक एग्ज़ाम होने वाली है। लगभग तीन घंटे पैंतालीस तीन तीन घंटे तीन घंटे पंद्रह मिनट तक ये एग्ज़ाम एग्ज़ाम होने वाली है।
और हम बात करें तो फिर उसके बाद में जो मूक बधिर वाले जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी ये टाइम टेबल जारी किया गया है। उनके लिए एक घंटा अतिरिक्त समय दिया गया है। आप यहाँ पर उनका टाइम टेबल देख सकते हैं। उसी प्रकार से मूक बधिर के लिए जो दसवीं क्लास के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी यह टाइम टेबल जारी किया गया है।